आका सुपह मुझ मैं कही मैं काईनात का जरीय हूं दरीया की एक बूंद नहीं हूं। हम इस वीडियो में आपको वरतमान में डिजितर सिक्सा का पर्याई बन चुके उटकर्स संस्थान और उटकर्स एप के बारे में बताऊंगा कि क्यों एक student के सपनों को साकार करने के लिए उतकर्स ही सबसे जरूरी है तो सबसे पहले मैं यही कहना चाहूँगा कि उतकर्स एक संस्थान नहीं है यह एक भावना है, यह एक उसला है, जजबा है, जुनून है और सबसे बढ़कर उतकर्स हमारे सपनों का इक परिवार है बरतमान में हमारे पीगे निर्मल गैलोज सर ने उतकर्स के माध्यम से पूरे हमारे देश में डिजिटर क्रांती फेला दिये आज हर इस्टुडैंट के माünde में हमारे देश के हर सटुडैंट के माबाईल में उतकर्स एप मजूद है जिसके माध्यम से वे अपने सपनों को उड़ान दे रहे है उतकर्स एप में, सभी परत्यों की परिख्शां के लिए बहुत दी कम फीस में अनिये कॉर्स उपलब्द हैं जिसको परचेस करके कोई भी स्टुडेंट अपने सपनों को पूरा कर सकते हैं। उतकर्स क्लासेज की फैकल्टीज देश की सबसे बेस्ट फैकल्टीज हैं। सबी विशे विशे सके इतने सांदार तरिक से अध्यन करवाते हैं कि हर कोई स्टुडेंट किसी भी टॉपिक को आसानी से समझ सकते हैं। और सबसे बेस्ट क्लास जो मुझे लगती हैं वो यह करेंट अपेट्स के विशे सकी कुमार गोरोसर की फूल पती वाली क्लास। वास्ट में इस क्लास को देखने के बाद दिल गार्डन, गार्डन ओजाता हैं। यह क्लास भारत की सर्वदी , देखे जाने वाली ककसा है अगर आपका मन पड़ई में नहीं लग रहें आप पड़ई से बतग गहें तो एक बार कुमार गोरोसर की क्लास को देखना मैं स्टार्ट कर दीजिए मैं गारंटी के साथ कहा सकता हूं कि आपका मन पूरे दिन पड़ाई में लगा रहीगा और आपको अपने अंदर से मोटिवेशन फील होगा कुमार गोरोसर के बारे में मैं दो लाइने बोलना चाओंगा कि हर चीज अपने वक्त पर अच्छी लगती हैं बस एक आप हो जो हर वक्त अच्छे लगती हैं अब उतकर्स एप के बारे में बात कि एजुकेशन में अगर कोई बेस्ट एप हैं तो वो हैं उतकर्स एप इस ए जिसको आप कहीं भी कभी भी और किसी भी समय में देख सकते हूँ इसमें आपको E-notes मिलेंगे जिसको आप highlight कर सकते हो अपने खुद के notes कर सकते हो Night mode में देख सकते हो इसमें आपको परते कख्षा की PDF मिलेंगी Model Test Papers मिलेंगे Quizzes मिलेंगे और आप वीडियो को audio की रूप में भी सुन सकते हैं तो इतने सारे एक से बढ़कर एक सांदार फिचर से युक्त उतकर्स एप को आज इंस्टॉल करें और अपनी तैयारी को और मजबूत बनाते हुए अपने सपनों को उच्छा ही परतान करें अब मैं अपनी बात को कुछ लाइनों के साथ समात करना जाओंगा कि जजबा है जुनूने होसला है जजबा है जुनूने होसला है अपने हर सवाल का तो खुद ही जवाब है फिर क्यों डरता है मंजिल की तरफ बढ़ने से यह सिर्प मंजिल ही नहीं ये तेरे होसलों की उड़ाने ये उतकर्स तेरे होसलों की उड़ाने जै हिंद बंदेबाद